हेलो एवरीवन, मैं हूं आकांक्षा और आपका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज के सेशन में हम संधि से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। तो आज के सेशन में हम टोटल 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और टोटल ये तीन सीरीज़ में आएगा, तो जिसमें हम 50 50 टोटल अप्रॉक्स अप्रॉक्स जो है 150 क्वेश्चन संधि से रिलेटेड हम जितने भी प्रीवियस ईयर्स के हमने सॉल्व करेंगे। प्लस देखिए हम इस जो है जो जो सीरीज़ है हिंदी का के प्रीवियस ईयर को जब हम सॉल्व कर रहे हैं, इसमें ऐसा नहीं कि हम सिर्फ सॉल्व करते चलेंगे, इसमें हम आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताते चलेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम हमें फिफ्टी क्वेश्चंस कवर करने हैं, तो हमें जल्दी जल्दी करना होगा। तो देखिए नयन सबसे पहला देखते हैं, हमें बताना है कि नयन का जो है शुद्ध संधि विच्छेद क्या होता है। तो नयन का जो शुद्ध संधि विच्छेद होता है वो निधन अन होता है। तो देखिए नयन में अगर पूछा जाए कि कौन सी संधि है, तो नयन में साफ साफ पता चल रहा है कि ने धन अन स्वर संधि होगी। तो स्वर संधि में भी कौन सी संधि, स्वर संधि में होगी अयादि संधि। अब देखिए अयादि संधि को हम कैसे पहचानेंगे कि अयादि संधि है ये, ठीक है। देखिए अगर किसी भी किसी भी शब्द में आपको बीच में क्या मिल रहा है, अय या फिर आय या फिर औ, है ना, या फिर आओ, अगर इन चारों में से अगर आपको बीच में से उस शब्द के बीच में कोई भी ऐसा मिल रहा है, अय आओ, है ना, औ या फिर आओ, तो कौन सी संधि होगी, अयादि संधि होगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे अयादि, देखिए आपको तुरंत ट्रिक लगाइए ये कि अयादि, अय है ना, नाम में इसके संधि के नाम में ही अय है, तो यानी अय आओ आओ आओ, ठीक है। और नयन, अब देखिए जब नयन को आप पढ़ेंगे ना तो नयन अय आ रहा है, न के बाद अ य नन, नयन, तो इसमें कौन सी संधि होगी, अयादि संधि। अगला देखिए सदैव, सदैव में कौन सी संधि है ये आपको बताना है, तो ये भी बहुत ही आसान है। देखिए इसमें हम आपको बता देते हैं वृद्धि संधि, ये आंसर होगा इसका वृद्धि संधि। अब वृद्धि संधि को पहचानने की क्या ट्रिक है, अगर किसी भी शब्द के बीच में या फिर आपको ए की मात्रा दिख जाए या फिर ओ की मात्रा दिख जाए किसी भी शब्द के बीच में, तो वो कौन सी संधि होगी, वो होगी वृद्धि संधि। जैसे अगर आपको उदाहरण बता दें, जैसे सदैव हो गया, या फिर क्या हो गया, जैसे मान लीजिए जलौद, अगर पूछा जाए जलौद, जलौद में कौन सी संधि है, वो वृद्धि संधि है। देखिए बीच में ओ आ रहा है ना, तो जलौद, या फिर तथैव, या फिर महोज, इन सब में कौन सी संधि होती है, वृद्धि संधि होती है। अगला देखिए इसमें आपको बताना है कि कौन सा जो है गुण संधि होगा। तो गुण संधि को पहचानने की भी आपको हम ट्रिक बताते हैं। देखिए हमने आपको वृद्धि संधि में बताया था या तो क्या हो, ए हो या तो अ हो शब्द के बीच में। और गुण संधि का देखिए क्या होता है, या तो आपको ए मिले या तो आपको ओ मिले या फिर अर मिले, इन तीनों में से आपको अगर कोई भी शब्द मिलता है बीच में, है ना, तो उसमें कौन सी संधि होती है, वो गुण संधि होती है। जैसे आप देखिए कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें आपको ए, ओ या अर में से तीनों में से कोई मिल रहा है, तो इसमें तो नहीं मिल रहा, न ही तल्लीन में मिल रहा है, न ही इत्यादि में मिल रहा है। देवेंद्र में देखिए व वो पे एक ही मात्रा है, है ना, देवेंद्र में आपको मिल रहा है, तो ये कौन सी संधि होगी? गुण संधि होगी। चलिए आगे देखिए, तो आंसर डी हो जाएगा इसका। अगला देखिए अन्वय, है ना, अन्वय में आपको बताना है कौन का, इसका संधि विच्छेद बताना है। तो उससे पहले हम आपको बता देते हैं इसकी संधि कौन सी है। तो देखिए अन्वय, अन्वय में जो है वो गुण संधि है, सॉरी यण संधि है, है ना। गुण संधि तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ए ओ आर मिले। देखिए इसमें हम कैसे आपको बताएँ कि यण संधि है क्या है, मुझे कैसे पता चला। देखिए यण संधि भी बहुत आसान है पहचानना। यदि किसी शब्द के बीच में य, र और व, य र व से पहले कोई एक ऐसा शब्द मिले जो कि आधा अधूरा हो, तो उसमें कौन सी संधि होती है? यण संधि होती है। देखिए जैसे व, ये वो है, वो से पहले आधा अधूरा शब्द मिला है ना आपको, तो कौन सी संधि होगी? ये यण संधि होगी। और जब हम इसका संधि विच्छेद करेंगे अन्वय, तो अन्वय का जो संधि विच्छेद होगा ये अनुधन अय होगा, ठीक है। तो अनुधन अय जो होगा इसका संधि विच्छेद होता है। हम इसका जो देखिए ये तो हम छोटे छोटे ट्रिक्स बताते चल रहे हैं आपको, और इसके बाद जो है हम थोड़ा सा डिटेल भी आपको बताते चलेंगे किन किन दो वर्डों के या किन दो आ, जो है स्वरों के मेल से जो है वो परिवर्तन हो रहा है। तो पहले आप ये तो याद रखिए कि संधि कौन सी, कम से कम पहचानिए, तो डिटेल में तो हम थोड़ा बाद में जाएंगे। तो इसका संधि विच्छेद क्या होगा? अनुधन अय, ये सही आंसर है। अगला देखिए क्या है, उच्छिष्ट। उच्छिष्ट में आपको बताना है कौन सा संधि, इसका संधि विच्छेद करना है। तो देखिए उच्छिष्ट में जो इसका संधि विच्छेद होगा ये होगा उतधन शिष्ट। तो इसमें जो है ये व्यंजन संधि है, साफ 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 आपको दिख रहा है उतधन शिष्ट। तो जब हम इसको बनाएंगे तो जो त है वो किस में बदल जाता है? आधा च में बदल जाता है, ठीक है। तो क्या बन जाएगा? उच्छिष्ट। इसमें व्यंजन संधि है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। तल्लीन का संधि विच्छेद करना है तो तल्लीन जो है, तल्लीन में व्यंजन संधि है, इसका जो संधि विच्छेद करेंगे तत्धन लीन हो जाएगा आंसर। अगला देखिए सदैव। सदैव हमने आपको बताया, ये I think फिर से रिपीट कर गया है, है ना। तो सदैव यहाँ पे आप देखिए हमने आपको बताया जहाँ भी ए हो या फिर जहाँ भी अ हो, ये दोनों मात्रा अगर आपको बीच में दिख जाए तो साफ सीधे सीधे लगा दीजिएगा वृद्धि संधि, तो आंसर हो जाएगा वृद्धि संधि। अगला देखिए क्या है, देखिए ये कितनी बार पूछा गया है यूपी पीसीएस में, यूपी पीजीटी, यूपीजीटी है, यूपी ट्रिपल एससी में, देखिए कई बार रिपीट होते हैं प्रश्न। अगला देखिए वाकजाल। वाकजाल में कौन सा जो है संधि विच्छेद करना है, तो देखिए वाकजाल का जो संधि विच्छेद होता है वो ये तो होता है वाकधन जाल, और ये जो है वाकधन जाल देख के आपको पता चल होगा इसमें कौन सी संधि है, ये व्यंजन संधि है। अगला बढ़े, देखिए द्वावपी, द्वावपी में कौन सा संधि है? तो द्वावपी में देख के आपको पहचान ले रहे होंगे कि देखिए इसमें आओ आ रहा है बीच में, आओ, हमने आपको बताया था जिसमें भी अय आओ या फिर औ आओ आए, वो कौन सी संधि है? अयादि संधि होती है। और जब हम इसका द्वावपी का विग्रह करेंगे तो संधि सॉरी विग्रह नहीं, विग्रह जो होता है वो समास में होता है। संधि में क्या करते हैं हम? विच्छेद करते हैं। तो द्वावपी का जो हम संधि विच्छेद करेंगे तो ये बनेगा द्वौ धन अपि, है ना, जो औ और अ ये दोनों मिलके क्या बन जाते हैं? आओ यहाँ पे बन गए हैं, तो इसीलिए क्या हो गया? द्वावपी हो गया है। हम्म, अगला बढ़ते हैं। अत्यधिक का संधि विच्छेद करना है तो अत्यधिक का जो संधि विच्छेद होगा वो अतिधन अधिक होगा। और इसमें कौन सी संधि होगी ये अगर पूछ ले तो देखिए हमने बताया था य र व, य र व, आपको में से आपको य दिख रहा है और इससे पहले आधा अधूरा शब्द मिल गया आपको, तो कौन सी संधि होगी? ये जो होगी यण संधि होगी, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं कौन सा इसमें बताना है कि विसर्ग संधि कौन सा होगा। देखिए इससे पहले हम आपको बता देते हैं, कहीं भी अगर आपको बड़ी मात्रा लिखे मिले आ या फिर बड़ा ई या फिर बड़ा ऊ, है ना, ये आपको मिले किसी भी शब्द के बीच में तो समझ जाइएगा कि मैक्सिमम टाइम दीर्घ संधि होती है, है ना। यानी हमने आपको अयादि संधि का ट्रिक बना दी, बता दिया, अय आओ या फिर आ, जो है आओ आओ कहीं कुछ भी मिले, और अगर ए आओ मिले तो कौन सी संधि होती है? वो वृद्धि संधि होती है। ए ओ ओ अर मिले तो कौन सी संधि होती है? गुण संधि होती है, ठीक है। और हमने आपको वृद्धि संधि भी बता दी। तो इसमें देखिए आपको बताना है जो है विसर्ग संधि कौन सा है, तो आपको पहला ही आंसर मिल गया निरंतर, निधन अंतर जो होता है वो निरंतर, ये विसर्ग संधि है। और जगदीश, देखिए जगदीश में बीच में आपको बड़ी ई की मात्रा मिली है तो ये कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, दीर्घ संधि। दिग्गज, दिक धन गज, इसमें कौन, ये कौन सी संधि है? दिक धन गज, ये जो है ये है व्यंजन संधि। और महिष, महिष में भी बड़ी की मात्रा बीच में आपको मिल रही है, महाधन ईश, है ना, तो ये बन जाएगा आपका जो है दीर्घ संधि। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं क्या है, इति धन आदि इत्यादि में कौन सा संधि होगा? देखिए य के से पहले क्या है, आधा अधूरा शब्द है, है ना, आधा तो है, तो ये इसमें कौन सी संधि हो जाएगी? यण संधि। अगला देखते हैं मनोहर, मनोहर का संधि बताना है, तो मनोहर में जो होता है वो विसर्ग संधि होती है, और इसका जो विग्रह करेंगे मनोहर का तो ये बनता है मन धन हर, मनोहर। जो इसमें देखिए जो ये जो विसर्ग है ये ओ की मात्रा में परिवर्तन हो जाता है, जैसे मन धन हर हो जाएगा मनोहर। उसी तरह अगर सब सपोज कभी-कभी एक यशोदा बहुत पूछता है, है ना, या तो पूछ देगा कि यशोदा में कौन सा संधि है, या तो पूछ देगा इसका विग्रह करिए। तो यशोदा में भी जो है वो विसर्ग संधि है। जब हम इसका संधि विच्छेद करेंगे तो ये जगह विग्रह मेरे मुँह से बार बार निकल जा रहा है, संधि विच्छेद होगा, ठीक है। तो इसका जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो ये बन जाएगा यश धन दा, ठीक है, ये इसका संधि विच्छेद होता है। और यश धन दा जब मिलके बनेगा तो यशोदा, तो ये भी बहुत बार पूछा जाता है यशोदा। और अगला देखिए क्या है, इसमें आपको चार कथन दिए गए, इसमें बताना है कि कौन सा जो है वो गलत है। तो संधि के में दो पक्षों का मेल होता है, तो ये तो साफ साफ पहले ही आपको मिल गया कि कौन सा गलत होगा। तो संधि में दो पक्षों का मेल नहीं होता, बल्कि किसका मेल होता है, दो स्वरों का, है ना। दो स्वर नहीं बोलिए, सीधे सीधे आप क्या बोल दीजिए, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न जो विक, दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसी को हम संधि कहते हैं। विकार यानी जैसे परिवर्तन होता है, चेंजेस, तो उसी को हम संधि बोलते हैं। तो दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसी को हम संधि बोलते हैं। या दो पक्षों लिखा है तो यही क्या हो जाएगा, गलत। तो बाकी चार ऑप्शन पे आपको जाने की ज़रूरत ही नहीं है। अगला पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, पंद्रह में क्या दिया गया है, इसमें भी आपको चार ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए गए, चार कथन दिए गए हैं और आपको कोई एक जो है वो गलत है वो आपको बताना है। तो देखिए इसमें क्या दिया गया है, पहला तो बोला गया है कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को हम संधि कहते हैं, तो ये तो बिल्कुल सही है, है ना, यानी ये गलत नहीं है। अगला क्या है, दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार को स्वर संधि कहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। अगला क्या है, व्यंजन से स्वर अथवा, यानी व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, उत्पन्न विकार को व्यंजन संधि कहते हैं, यह भी बिल्कुल सही है। अगला देखिए क्या है, विसर्ग के साथ विसर्ग के मेल से उत्पन्न होने वाले विकार को हम विसर्ग संधि कहते हैं, यही क्या है, गलत है, यानी क्वेश्चन के हिसाब से ये सही है, है ना, लेकिन है गलत। तो होगा क्या, देखिए एक तरफ अगर हम देखें मना धन हर, मनोहर था, तो क्या इधर जो है, क्या इधर भी विसर्ग है? नहीं ना, तो ज़रूरी नहीं है कि जो दूसरे पक्ष में जो हो वो विसर्ग ही हो, उसमें जो है कोई भी स्वर या फिर कोई भी जो है व्यंजन हो सकता है। यानी एक साइड विसर्ग तो रहना चाहिए, दूसरे साइड विसर्ग नहीं हो, यानी क्या हो, स्वर हो चाहे व्यंजन हो, कुछ भी हो चलेगा। तो यहाँ अगर यहीं पे अगर क्या होता, यहाँ पे भी कोई वर्ण रहता, वर्ण, तो ये बिल्कुल सही हो जाता आंसर, है ना। तो आपसे पूछा गया गलत कौन सा है, तो यही ऑप्शन हो जाएगा। अगला पूछा है कि पुरस्कार में कौन सी संधि होती है, तो पुरस्कार में जो होता है वो संधि होती है, वन सेकेंड, वो होती है व्यंजन संधि, ये ध्यान रखिएगा। पूरा धन कार, तो देखिए इसका जो विच्छेद करेंगे पूरा धन कार, है ना, तो पूरा धन कार देखिए कभी कभी जो होता है वो जो विसर्ग होता है वो आधा स में परिवर्तित हो जाता है, तो ये क्या बन जाता है, पूरा धन कार बन जाता है पुरस्कार। उसी तरह बहुत सारे उदाहरण हैं जैसे जो आधा स में परिवर्तित हो जाते हैं। तो जैसे देखिए हम आपको बताते हैं, जैसे भास्कर है ना, भास्कर का अगर बोला जाए संधि विच्छेद करिए, तो भास्कर का संधि विच्छेद जब हम करेंगे तो ये बन जाएगा भा, है ना, धन कर, भा धन कर, ये हो जाएगा भास्कर। उसी तरह जब आप किसका करेंगे, नमस्कार, नमस्कार का जब हम करेंगे क्या हो जाता है, नमः धन कार, नमस्कार। ओके, समझ में आया। अगला देखिए सत्रह क्या है, इसमें पूछा गया है कि इसमें आपको व्यंजन संधि का उदाहरण बताना है। तो व्यंजन संधि का क्या कौन सा उदाहरण है, देखिए सदैव, सदैव में कौन सी संधि है, वृद्धि संधि। उसके बाद मनोहर, मनोरथ, मनोरथ में कौन, मना धन रथ, इसमें विसर्ग संधि है, है ना। निर्गुण जो है ये इसमें कौन सी संधि है, निर्गुण। तो निर्गुण में जो है वो आ, ये है, सॉरी निहधन गुण ना, निहधन गुण, इसमें जो है विसर्ग संधि है। और सदाचार, सदाचार में जो है ये व्यंजन संधि है। ओके, वन सेकेंड, हमने कितना कवर किया था, हम्म ये हो गया था। उसके बाद सदाचार में जो है वो कौन सा संधि है, व्यंजन संधि है। अगला देखिए क्या है, इसमें मृत्युधन उपरांत, जब हम मृत्युधन उपरांत का आपको बताना है एक शब्द निर्माण, तो ये मृत्यु उपरांत होगा, है ना, बहुत ही आसान है। जब क्या होता है, बड़ा ऊ है ना, सॉरी छोटा ऊ और छोटा ऊ, गलत यहाँ पे लिखा गया, छोटा ऊ और छोटा ऊ दोनों मिलते हैं तो कौन सा बनाते हैं, बड़ा ऊ बनाते हैं। और ये कौन सी संधि होती है, ये होती है दीर्घ संधि, है ना। तो ये मृत्यु उपरांत होगा इसका सही ऑप्शन। अनधिकृत, अनधिकृत का आपका संधि संधि विच्छेद करना है। तो इसमें देखिए अन, अन अनधिकृत, तो अनधिकृत का जब हम करेंगे अनधन अधिकृत, ये इसका सही आंसर हो जाएगा, अनधन अधिकृत। और इसमें कौन सा जो है संधि है, इसमें व्यंजन संधि छुपा हुआ है। कपीश, कपीश में इसका बनाना है आपको, तो कपीश में देखिए क्या होता है, कपि धन ईश, यहाँ पे क्या है, छोटी ई है, है ना, और ईश में क्या है, बड़ी है। जब छोटी और बड़ी मिल जाते हैं तो कौन से बड़ी ई बनाते हैं, तो क्या हो जाएगा, कपीश, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला वो क्या है, विसर्ग के साथ स्वर अथवा व्यंजन, विसर्ग के साथ स्वर अथवा व्यंजन के संयोग से जो विकार उत्पन्न होता है वो उसको जो है वो क्या नाम, कौन सी संधि बोलते हैं, तो बहुत आसान है, स्वर विसर्ग संधि बोलते हैं। और क्या, परोपकार का जो है आपको संधि विच्छेद करना है, तो परोपकार को हमने आपको बताया पहले से, परधन उपकार, है ना, तो आपको परधन उपकार किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया, ये ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इसमें गलत ऑप्शन मतलब परधन उपकार कर लीजिएगा इसको। ओके, तो और इसमें कौन सी संधि है, विसर्ग संधि है। मनधन रमा, हमने आपको बताया था पहले ही, है ना, मनधन रमा में क्या हो जाएगा, मनोरमा, और मनोधन रमा कौन सी संधि होती है, विसर्ग संधि। विसर्ग संधि तो देख के ही पता चल जाती है अगर विच्छेद कर दिया जाए तो।
चंद्रोदय, चंद्रोदय में आपको बताना है कि कौन सी संधि है। देखिए चंद्रधन उदय है ना, चंद्रधन उदय जब हम बताते हैं तो क्या बना था, ओ बन गया है। तो हम देखिए उससे पहले आप ट्रिक से कैसे ध्यान रखेंगे, हमने आपको बताया था क्या हो, क्या मिले आपको, या तो ए मिले या तो ओ मिले या तो आपको अर मिले, है ना। ये तीनों आपको कहीं भी अगर बीच में मिल गए तो कौन सी संधि होती है, गुण संधि होती है। तो चंद्रोदय में कौन सी संधि हो गई, गुण संधि होती है। हम्म? आपको बताना है वृद्धि संधि जो है, वृद्धि स्वर संधि कौन सी है। तो वृद्धि संधि की क्या पहचान थी, या तो आपको ए मिले या तो आपको ओ मिले बीच में, है ना। तो इसमें कौन, तो कौन से ऑप्शन में आपको ये मिल रहा है, इसमें तो नहीं मिल रहा रजनीश में, यतीन्द्र में भी नहीं मिल रहा, ठीक है, महोषध में मिल रहा है आपको, यानी यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। और शोधार्थी में भी जो नहीं मिल रहा है। तो बाकी हम ऑप्शन देख रहे हैं, अगर इसमें स्वर संधि वृद्धि संधि है तो बाकी में कौन सी संधि है, रजनीश। हमने आपको बताया जहाँ भी आपको मिले आ में की मात्रा मिले या फिर बड़ी या फिर बड़ा ऊ बीच में मिले, वो कौन सी संधि होती है, दीर्घ संधि। तो रजनीश में दीर्घ संधि है, यतीन्द्र में भी दीर्घ संधि है, और शोधार्थी यानी बीच में यानी शोध धन अर्थी, है ना, ये भी क्या बन जाएगा, शोधार्थी। तो शोधार्थी, तो इसमें भी जो है आ की मात्रा बीच में आ रही है तो ये बन जाता है हमारा, ये भी दीर्घ संधि, यानी बाकी तीनों दीर्घ संधि है और महौषध जो है वो वृद्धि संधि है। बाकी सारे ऑप्शंस को भी आपको देख दे, देख देखते रहना चाहिए, है ना। जो है सदा सदाशय, सदाशय में आपको बताना है क्या कौन सा संधि विच्छेद करना है। तो सदाशय का संधि विच्छेद करना सदाधन आशय, बहुत ही आसान है ये, सॉरी सतधन आशय होगा, मैं क्या बोल रही हूँ। देखिए सतधन आशय कैसे जो होता है, ये देखिए इसमें जो है वो व्यंजन संधि होता है। तो जो जब हम देखिए तो जो है वो किसमें बदल जाता है, दो में बदल जाता है। तो मुझे मैं एक्चुअली ये गलत है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको लोग वो याद करिए कि जो पहला, जैसे किसी भी वर्ग का जो पहला व्यंजन संधि में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि किसी भी वर्ग का यानी क त है ना, जो भी वर्ग है क च वर्ग, ठीक है, त वर्ग प वर्ग, इसका जो है अगर कोई भी आपको मिले, ठीक है, वर्ण, वो किसमें बदल जाता है, अपने तीसरे वर्ण में बदल जाता है। तो यानी अगर यहाँ तो है तो थो दो, यानी तो थो दो, यानी इसका तीसरा वर्ण कौन सा है, तो वर्ग का दो है। तो ये जब तो जो है मतलब यानी तो मिलके आ से मिलेगा तो वो किसमें बदल जाएगा, दा में बदल जाएगा, ठीक है। तो यानी जो तो वर्ग का किसमें परिवर्तित हो जाएगा, अपने तीसरे में तो थो दो, यानी दो में परिवर्तित हो जाएगा। और ये कौन सी संधि होती है, व्यंजन संधि होती है। जब व्यंजन संधि के आप बहुत सारे रूल्स होते हैं उसको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। अगला देखिए, आपको बताना है इसमें इसका जो है संधि विच्छेद कौन सा सही है। तो पहला है परम धन आत्मा, परमाधन आत्मा, परम धन आत्म, परम धन महात्मा। तो सही है परम धन आत्मा, ठीक है, परमात्मा, इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए, इसमें भी आपको शुद्ध बताना है, परधन अधीन, ठीक है, परधन अधीन, परधन अधीना, पराधन अधीन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, पर अधीन, परधन अधीन, पराधीन। हम्म अगला देखिए, उच्चारण का संधि विच्छेद, सही संधि विच्छेद बताना है। तो उच्चारण का जो होता है उतधन चारण, उतधन चारण, वो हो जाएगा उच्चारण, और ये आधा तो होगा ऑप्शन डी यानी। और इसमें कौन सी संधि है, जो व्यंजन संधि है। नेक्स्ट देखिए महाशय, महाशय का आपको संधि विच्छेद करना है। तो महाशय का जो ही वो ये भी बहुत आसान है। महाशय का जो होता है वो महाधन आशय। हम्म और इसमें कौन सी संधि अगर पूछा जाए तो इसमें जो है वो दीर्घ संधि है, आ की मात्रा आ रही है बीच में, दीर्घ संधि। अगला है पावन। तो पावन में देखिए अगर हम आपसे पूछे इसमें कौन सी संधि है तो ये आपको भी जानना चाहिए। तो इसमें अगर संधि की बात करें तो पावन बीच में देखिए आओ आ रहा है, हमने आपको बताया कहीं भी आए आओ है ना, या फिर आओ आओ ये सब मिले आपको तो इसमें अयादि संधि होता है। और जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तब तो पौधन अन होगा, ठीक है। पावन का जो होता है पौधन अन, और अगर पवन का बोले पवन तो क्या हो जाता है पोधन अन। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, पोधन अन जो होता है वो पवन बनता है और पौधन अन जो होता है वो पावन बनता है। नेक्स्ट है उल्लास, है ना। उल्लास का जो संधि विच्छेद करेंगे तो उतधन लास होता है, जो जो त है ना वो किसमें बदल जाता है, आधा ल में परिवर्तित हो जाता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। अगला आपको बताना है यड़ संधि कौन सी है। तो यड़ संधि आपको पहचानने की ट्रिक बताई थी, क्या हो, या तो य र वो से पहले आधा जो है कोई आधा वर्ड हो कोई। तो देखते हैं सबसे पहले देखिए सदैव में कौन सी संधि है, इसमें वृद्धि संधि है। महोत्सवी में भी वृद्धि संधि है, सदैव में भी वृद्धि संधि है, तो ऑप्शन यही बचा है ना, यड़ संधि। और यड़ संधि देखिए यद्यपि है ना, तो यद्यपि हमको कैसे पहचानेंगे, देखिए यद्यपि को जब हम लिखेंगे तो य धन आधा द है और उसके बाद य है, है ना, फिर पी है, यद्यपि है ना। तो आधा देखिए य से पहले आधा द आ रहा है यद्यपि है ना, तो कौन सी संधि है, यड़ संधि है। हमने आपको बताया था यो र व से पहले ही आपको आधा वर्ड कोई मिलेगा। हम्म अगला देखिए इसमें आपको बताना है वृद्धि संधि। तो वृद्धि संधि सबसे पहले देखिए कहाँ किस जो है किस शब्द में या फिर ओ या फिर ए या फिर औ की मात्रा आ रही है, तो एक ही ऑप्शन है महोत्सव, महोत्सव में ही जो है औ की मात्रा आ रही है, तो यही क्या हो जाएगा वृद्धि संधि। अब बाकी में देखिए पृथ्वीश, पृथ्वीश में कौन सी संधि है, इसमें दीर्घ संधि है। महेंद्र, महेंद्र में भी जो है दीर्घ संधि है। और विद्यार्थी, विद्यार्थी में भी दीर्घ संधि है, विद्याधन अर्थी।
थर्टी फाइव का देखिए अतः एवं, अतः एवं में कौन सी संधि है? देखिए अगर हम इसका विच्छेद करें तो अतः धन एव होगा, है ना, तो अतः धन एव ये जो हो जाएगा ये विसर्ग संधि हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पवन, बहुत बार ये पूछा जाता है, मैंने बता भी दिया है। पवन में कौन सी संधि है? अव आ रहा है ना, पवन, अव, तो अव में जो होता है वो आयादि संधि। ठीक है, पवन हो चाहे पावन हो कुछ भी हो उसमें आयादि संधि होता है। नेक्स्ट देखिए उज्ज्वल, उज्ज्वल में कौन सी संधि है? उज्ज्वल में अगर हम इसका विच्छेद करें तो उतधन ज्वल, ये हो जाएगा व्यंजन संधि। अन्वेषण, अन्वेषण में देखिए, अन्वेषण में अगर हम करें, देखिए इसमें अगर पहले संधि पहचाननी कौन सी है, तो अन्वेषण में कौन सी संधि है? देखिए हमने आपको बताया था ए, ओ और और, है ना, और इन तीनों में से कोई भी आता है तो कौन से, देखो देखिए इसमें एक ही मात्रा आ रही है ना, तो ये कौन सी संधि है? गुण संधि है। और अगर हम इसका जब हम विच्छेद करें अनुधन एषण, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, अनुधन एषण। और इसमें कौन सी संधि है? गुण संधि। अगला देखिए यण संधि का संबंध किस संधि विशेष से है? तो यण संधि कौन सी संधि है भाई? एक स्वर संधि का प्रकार है यण संधि, है ना, आसान है। पाँच, पाँच देखिए संधि का अगर हम टाइप देखें तो संधि जो है वो एक बार देख लेते हैं। संधि जो है वो तीन प्रकार की होती है। कौन सी? स्वर संधि, स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, और तीसरा जो है वो विसर्ग संधि होती है, विसर्ग। और देखिए स्वर संधि जो होती है वो पांच प्रकार का होता है, है ना। कौन कौन सा? एक तो होता है दीर्घ संधि, दूसरा गुण संधि, वृद्धि संधि, है ना, यण संधि, और पांचवा अयादि संधि। ठीक है, तो सभी प्रकार आपको याद रहने चाहिए। फोर्टी देखिए जो है पूछा गया है, और नवोढ़ा, नवोढ़ा का जो है संधि विच्छेद करना है, तो नवोढ़ा का बहुत ही आसान है। नवोढ़ा का संधि विच्छेद जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा नौ धन ओढ़ा, तो नौ धन ओढ़ा ये बन जाएगा नवोढ़ा, सॉरी सॉरी नवधन ओढ़ा होगा ना, नवधन ओढ़ा गलत हो जाएगा, नवधन ओढ़ा, है ना, नवोढ़ा नहीं, ये तो साफ साफ दिख रहा है, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बस इतना ध्यान रखिए, इसमें इन दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, नौ धन ओढ़ा तो ये बड़ा ओ की मात्रा होती है। अगर बोला जाए कौन सी संधि है इसमें, तो आप बहुत ही आसानी से पहचान लेंगे, ओ है और क्या हमने क्या बताया था, या तो ए हो या तो ओ हो या तो और हो, तो कौन सी संधि होती है? गुण संधि होती है। तो नवोढ़ा में कौन सी संधि है? गुण संधि है। अगला देखिए जगन्नाथ, जगन्नाथ में आपको बताना है कौन सी संधि है, तो जगन्नाथ में बहुत ही आसान है, जगत धन नाथ, ये हो जाएगा व्यंजन संधि। व्याप्त, व्याप्त में भी बहुत ही आसान है। व्याप्त अगर देखेंगे तो व्याप्त में कौन सी संधि है, व्याप्त में देखिए व, व से पहले आधा आ रहा है, सॉरी य से पहले आधा कोई वर्ड आ रहा है ना, तो हमने आपको बताया था य र व से पहले कोई भी आधा वर्ड आए तो उसे हम, उसमें हम कौन किस संधि में रखते हैं, यण संधि में रखते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यण संधि। अगर इसका हम संधि विच्छेद करें तो इसका हो जाएगा वी धन आप्त, तो आप्त व्याप्त। फोर्टी थ्री पे आते हैं उन्नति, उन्नति उतधन्नति उन्नति, है ना, उतधन्नति उन्नति, कौन सी संधि, यह है व्यंजन संधि। उसके बाद प्रतिच्छवि, प्रतिच्छवि में कौन सी संधि है, तो देखिए ये बिल्कुल गलत है, देखिए ये भी बिल्कुल गलत है। प्रतिधन छवि और प्रातिधन छवि ये भी बिल्कुल गलत है। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, प्रतिधन छवि। जी ये कौन सी संधि है, इसमें देखिए इसमें जो है व्यंजन संधि होता है। जो कभी भी अगर व्यंजन संधि में अगर आप ध्यान दीजिएगा, अगर कहीं भी छ, छ से पहले क्या लग जाता है, आधा च लग जाता है प्रतिच्छवि। ये सभी रूल्स आपको पते होने, पता होने चाहिए। प्रणाम, प्रणाम का जो है वो आपको बताना है क्या होगा, तो प्रणाम में जो है वो व्यंजन संधि होती है। तो प्रधन जो है ये तो पहले ही गलत हो गया, मान, एक सेकेंड, है ना, देखिए ये तो पहले ही गलत हो गया। अगर जब हम इसको मिलाएंगे प्रधन मान तो ये जगह प्रमाण हो जाएगा, प्रणाम नहीं होगा, है ना। प्रधन नाम ये सही है, है ना। देखिए इसमें क्या होता है, जो नौ होता है व्यंजन संधि में, आप देखेंगे कि अगर कहीं भी, कि एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर किसी भी शब्द में अगर आपको नौ सॉरी री र और स आपको दिख जाए तो ये किस में बदल जाता है, है ना, वो इसमें अगर ये रहे और इसके बाद में क्या हो जाए, नौ रहे, तो नौ जो है वो ड़ में बदल जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो उसी तरह इसका जब हम इसको जब हम मिलाएंगे तो ये प्रमाण होगा, है ना, और प्रधन नाम अगर मिलाएंगे तो ये प्रणाम होगा, ठीक है। तो जल्दी जल्दी में आप गलत मत कर दीजिएगा, ऑप्शन बी जो हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का आपको बताना है कि क्या होगा। तो देखिए प्रत्यक्ष इसमें कौन सी संधि है, साफ साफ पता चल रहा है कि इसमें जो है यण संधि है, है ना, क्योंकि य से पहले आधा अधूरा शब्द आ रहा है। तो प्रत्यक्ष का जब हम वो करेंगे संधि विच्छेद तो ये जगह प्रतिधन अक्ष, हम्म, प्रतिधन अक्ष प्रत्यक्ष, और इसमें कौन सी संधि है, यण संधि है। अगला देखिए स्वेच्छा, स्वेच्छा में कौन सी संधि है, तो स्वेच्छा, स्वेच्छा में देखिए पहला आपको सॉरी इस, इसमें वो नहीं बताना है कि इसका विच्छेद करना है। सुधन इच्छा, अगला है स्वधन इच्छा, अगला है स्वेधन इच्छा, और इसमें से कोई नहीं। तो अगर हम देखेंगे तो इसका हो जाएगा सुधन इच्छा स्वेच्छा हो जाएगा सही आंसर।
नेक्स्ट देखिए सरोज। सरोज देखिए, सरोज में कौन सी संधि है? तो सरोज में जो है वो विसर्ग संधि है, सधन ज, सॉरी सरह धन ज। हमने आपको बताया जैसे देखिए मन धन हर है ना, इसमें ओ की मात्रा लग जा रही थी मनोहर, उसी तरह सरह धन ज सरोज हो जाएगा, ओ की मात्रा लग जाती है। मना धन हर, ये कितनी बार बताया, अभी बताया है, तो ये मना धन हर इसका सही आंसर हो जाएगा मनोहर। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जगदीश। तो जगदीश भी बहुत आसान है, जगत धन ईश, जगत धन ईश, जगत धन देखिए ये तो बिल्कुल गलत है, है ना, और ये जगत धन ईश ये भी गलत है, जगत धन ईश आंसर बी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, ये टोटल फिफ्टी क्वेश्चन हमने आपको कवर करा दिए हैं और आपको मिलते हैं जगत धन ईश, जगत धन ईश ये एक बार आप लोग देख लीजिएगा, मुझे कंफ्यूजन है कि जगत धन ईश में कौन सा होगा। ठीक है, so thank you for watching. आपको अगले सेशन में मिलेंगे अगले फिफ्टी क्वेश्चंस किसके संधि से रिलेटेड।